Hello everybody, welcome back to my channel. तो आज मेरा मन कर रहा था कुछ यमी और हेल्दी बनाने का, तो मैंने सोचा आज क्यों ना हम pancakes बनाते हैं और वो भी super healthy वाले। तो इसके लिए मैंने एक ब्लेंडर के जार में लगभग चार बड़े चम्मच Oats डाला है, उसमें डाला है थोड़ा सा कोको पाउडर, सिनेमन पाउडर और दो अंडे, एक बनाना और मीठा इसमें डालने के लिए मैंने इसमें गुड़ डाला है। एक स्लाइस ऑफ गुड़ को अच्छे से मैंने थोड़ा सा तोड़ के डाल दिया है, थोड़ा सा आलमंड मिल्क, और इसे मैं अब अच्छे से ब्लेंड करके इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना दूंगी। तो मेन ट्रिक अच्छे pancakes बनाने की यही है, क्योंकि इसमें हम कोई बेकिंग सोडा नहीं डाल रहे हैं, वो भी हमारे सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता। तो आप मेक श्योर करें कि जो इसका बैटर है वो थोड़ा सा थिक होना ज़रूरी है। अगर नहीं थिक होगा तो वो अच्छे से बन नहीं पाएगा और वो टूटेगा। तो मेक श्योर कि उसका बैटर थिक है। अब मैं थोड़ा सा ऑयल डालूंगी पैन में, और पैन अच्छे से गर्म होना ज़रूरी है, नहीं तो आपको ज़्यादा देर तक इसको पैनकेक को गैस पे रखना पड़ेगा और जिससे ये जलने की संभावना हो सकती है। तो एक बार जब आप इसे डाल देंगे पैन में, उस पर मैंने डाली थोड़ी सी ब्लूबेरीज, थोड़ी देर कवर करके रखा है इसे मैंने लगभग तीस सेकेंड के लिए। जब नीचे से अच्छे से ये पक जाए तब मैं इसे दोबारा ढक के रखूँगी लगभग अनदर थर्टी सेकेंड्स के लिए। अगर गैस ज़्यादा गर्म है तो आप वो फिफ्टीन सेकेंड्स में भी बन जाएगा। तो आप एक बार इसे फ्लिप करके देख सकते हैं कि ये तैयार है या नहीं है। Trust me guys, this was one amazing thing. मेरे से थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा जल गया था क्योंकि मेरी गैस थोड़ी ज़्यादा ही तेज़ थी। और इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी डाली सावर क्रीम और maple syrup, and this was nothing less than an amazing treat. Video अच्छा लगा है तो guys like, share and subscribe. Bye bye.